हेलो फ्रेंड्स, आपने तो बेसन के पकौड़े की कढ़ी बहुत खाई होगी, पर आज मैं यूपी बिहार के स्टाइल में उड़द दाल के पकौड़े की कढ़ी बनाना सिखाऊँगी। यूपी बिहार में उड़द दाल के पकौड़े को फुलौरी भी कहा जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ मैंने डेढ़ कप उड़द दाल लिया है। इसे हम रात भर के लिए भिगो कर रख देंगे। और ये देखिए उड़द दाल हमारा अच्छे से भीग चुका है। अब इसे हम अच्छे से धोकर ब्लेंड कर लेंगे। और यहाँ फुलौरी के लिए उड़द दाल का पेस्ट बन चुका है। अब हम इसमें एक इंच कुटी हुई अदरक और आधी छोटी चम्मच कुटी हुई काली मिर्च और साथ ही हम यहाँ आधा छोटा चम्मच नमक डालकर इसे मिक्स कर लेंगे। ज़्यादातर आप देखेंगे कि यूपी बिहार में बस यही इंग्रेडिएंट्स को डालते हैं, इसी से फुलौरी का टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। मैं यहाँ सरसों का तेल ले रही हूँ, आप कोई सा भी तेल ले सकते हैं। तेल गर्म होने पर हम एक एक करके फुलौरी को डालते जाएँगे और इसे अच्छे से डीप फ्राई कर लेंगे और जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाए तब इसे निकाल लेंगे। ये देखिए यहाँ हमारी फुलौरी रेडी हो चुकी है। अब हम इसे निकाल लेंगे। अब हम कढ़ी बनाने की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने एक कप दही लिया है और साथ में दो कप मट्ठा लिया है। अब हम इसी कटोरी के नाप से एक कटोरी बेसन लेंगे और इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ मैं आपको बता दूँ कि एक कटोरी बेसन में इतनी कढ़ी बन जाएगी कि छः से सात लोग आराम से खा सकते हैं। इसे रखते हैं साइड में। अब हम कढ़ी के लिए तड़का लगाएँगे। तो यहाँ मैं दो चुटकी हींग डाल रही हूँ, साथ ही एक चम्मच सरसों, आधा चम्मच मेथी दाना, आठ से दस कटी हुई लहसुन की कलियाँ और साथ ही डाल रही हूँ दो कटी हुई हरी मिर्च और पाँच से छः सूखी लाल मिर्च डालकर इनको दस सेकेंड तक मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें करी पत्ता डाल देंगे और थोड़ा मिक्स करने के बाद दो टीस्पून हल्दी पाउडर डालने के कुछ सेकेंड बाद ही जो हमने कढ़ी के लिए घोल तैयार किया था उसे भी डाल देंगे। और साथ ही हम एक लीटर तक पानी और दो चम्मच नमक डालकर इसे तब तक पकाएँगे जब तक कढ़ी से इसका कच्चापन न चला जाए। और यहाँ हमारी कढ़ी पक चुकी है। अब हम इसमें फुलौरी को डाल देंगे। अगर हमने फुलौरी को तुरंत छाना है तो इसे गर्म पानी में भिगोने की ज़रूरत नहीं है। आप फुलौरी को गर्म कढ़ी में डालेंगे, उसी में हमारी फुलौरी स्पॉन्जी हो जाएगी। और अब इसे हम धनिया पत्ती से सजा देंगे। और यहाँ हमारी यूपी बिहार स्टाइल की कढ़ी बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये रेसिपी हमें ज़रूर बताएँ। और हमारे चैनल पर नए हैं तो Janhavis Kitchen को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। Thank you.